जीवन में बिना मैनत के किसी को कुछ भी नहीं मिलता हर वेक्ति की छमता अलग-अलग होती है हर वेक्ति अपने इसाप से काम करता है कुछ लोगों को मैनत करने का सोक होता है उन्हें एक पल भी खाली बेठना अच्छा नहीं लगता जबकि इसके उलट कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो मैनत का नाम सुनते ही कापने लगते हैं वो लोग किसी भी काम को बस निप्टा देते हैं हर वेक्ति की काम में राय अलग-अलग होती है क्या आपने कभी किसी के बारे में सोचा है कि कोई कम और कोई ज़्यादा मैनत क्यों महेंती क्यों होता है आज हम कुछ राश्यों के साथ से बात करेंगे जैसे मेज से लेकर में तक राश्यों के बारे में जानेंगे और इनमें जो सबसे महेंती आठ राशिया है उनके बारे में चर्चा करेंगे जो 30 सास्तर के नुसार कौन सी 8 रासियां है जो सबसे ज़्यादा महनती माने गई हैं चलिए शुरू करते हैं सबसे पहली रासिया आप डिस्प्ले बर मक्कर देख रहे हूँ ऐसा माना जाता है कि इस रासि के लोग सब ज़्यादा महनती होते हैं इन लोगों का आदत होती है हर काम में प्रफेक्शन से करने की यही वज़ा होती है कि किसी भी काम को अच्छे से करते हैं इसके बारे में यह भी कहा जाता है कि इन्हें काम करने का नसा होता है महनती होने के बारे में इस रासिया का चिन बक्रा बना हुआ है जो काफी महनती है अगले राशी कुम्ब है महनती लोगों की सूची में कुम्ब दूसरे इस्तान पर है इस राशी के लोग बहुत ज़्यादा मैतोक अंक्सी होते हैं इसी वज़े से ये बहुत ज़्यादा मैनत करते हैं जीवन में कई सपने देखते हैं और उन्हें पूरा करने के लिए अपनी पूरी जी जान भी लगाते हैं मतलब मैंन्ती वाली रासियों में कुम रासियों को दूसरे स्थान पर रखा गया है तीसरे स्थान पर मेन है इस रासियों के लोग सबसे ज़्यादा बुद्धी माने जाते हैं जल राशी होने के वज़े से लोग सपने बहुत ज़्यादा देखते हैं इन लोगों के सब्चे बड़ी खासित यह होती है यह जो भी सपने देखते हैं उन्हें पूरा करके ही मानते हैं जो बार ठान लेते हैं, उसके बाद किसी भी कीमत पर उसे पूरा करने की सोचते हैं और करते भी हैं। राशी जकर में यह तीसरी राशी है, जो सबसे ज़्यादा मेहनती बताई गई है। मेन राशी, जो अपने सपनों को साकार करती है। अगली राशी मेस है, मेस राशी वो अगनी तत्वा वाली राशी राशीों में रखा गया है, अपनी स्रेने के सबसे मेहनती राशी होती है, इस राशी के जातक बहुत ज़्यादा मेहनती होते हैं, इन लोगों को उच्छ जिवन इस्तर से प्यार होता है, उसे पाने के लिए कुछ भी करते हैं मतलब काफी महनती होते हैं और अपने सपनों के लिए पूरी जीजान लगाते हैं और एक कुछ जीवन इस्तर का जीवन जिने में मैत्वर रखते हैं उसमें विश्वास रखते हैं वर्सब की बात करें तो भूमी चीना वाली रासियां अपने इस्ताइतव कोई के लिए जानी जाती है इन लोगों के अंदर आकरशन और विसेस कार यह चमता होती है यह हर चीज अपने नजरिये से देखती है यह इन्हें खास बनाता है यह अपने काम को खास तरीके से करने के लिए जाने जाते हैं मतलब सबसे हटके सबसे अलग तरीके से अपने कार करते हैं जब भी इन्हें कोई काम निंगता है तो और इस जब तक वैं पूरा ना हो तब तक ये उसका पीछा नहीं छोड़ते हैं अगली रासी मिथून है बलें लोगों की सोच अमेसा बदलती रहती हो लेकिन इनके महतवा कामसा उन्हें मैनत के लिए अमेसा प्रेरित करती है ये भी लगजरी लाइट के दिवाने होते हैं और पसंद आने वाली हर चीज को पाना चाहते हैं ये लोग अपने सपनों को पूरा करने के लिए दिन राद परवा किये बिना उसमें लगे रहते हैं सपनों को पूरा करने के लिए दिन रात ये लोग मैनत करते हैं अगली रासी करग है इस रासी के लोग बहुत ज्यादा मैनती नहीं होते लेकिन हर काम में perfection देखते हैं यही बज़ोती कि अपने हाथ में लेने वाले हर काम को यह पूरा करके मानते इन्हें बहुत ज़्यादा मैंती तो नहीं कहा जा सकता पर जिम्मेधारी जब इनको मिलती है तो इसे बखुबी पूरा कर लेते हैं मतलब यह इतनी मैनस करते हैं जितनी जरूत होती है ना उसे कम ना उसे ज़्यादा बस एक perfection मना के चलते हैं और उसे के ओपर टिक कर उस कारिये को पूरा करते हैं अगली राशी सिंग है अगनी ततो वाली इस राशी के जातक बहुत मैतव कांगसी और ताकत से प्यार करने वाले होते हैं मैत्व कांग सी मतलब मैत्व हर चीज का मैत्व समझने वाले ये अपनी चाहतों को पूरा करने के लिए किसी भी हद तक जले जाते हैं मतलब हर वो जीतोड मैनत करते हैं सिंग राशी के जात तक जो इन्हें अपने सपनों को पूरा करने के लिए करनी होती है कन्यारासी की बात करें तो इस रासी के जातकों को उत्खास होता है लेकिन इने मैनत करना पसंद नहीं होता ये किसी भी काम से बहुत जल्दी उप जाते हैं और ज़्यादा मैनत वाला काम होतों उसे बीच में छोड़ भी देते हैं सिंग रासी के जादा कुछ इस तरीके से होते हैं कि काम को अच्छे तरीके से संभाल नहीं पाते हैं बीच में उस काम को छोड़ देना या उससे उप जाते हैं मैंनत नहीं कर पाते हैं और उसे बीच में छोड़ना सही समझते है अगली रासी तुला है इस रासी के जातकों का जुड़ाओ शुकर गरह से होने के काहिने आराम करना पसंद होता है इन्हें लगजरी लाइप से बहुत फ्रेम होता है यह हर काम को खास बनाने की चाहत रखते तो हैं लेकिन उसे जल मैनत करना के मामले में इस रासी के लोग दो अन्य दो जल रासी के लोगों से बिलकुल उल्ट है इनका जातर ध्यान दुस्मनों से बद्ला लेने में लगा रहता है इनका काम में दिल नहीं लगता यह लोग हर काम को जल्दी निप्टा दे निप्टा देना चाहते हैं मलग कम समय में बहुत ज़्यादा चाहते हैं और ऐसा संभव होता नहीं है उसके अनरूप ये मैनत करते नहीं दनू की बात करें तो इस रासी के लोग बारा रास्यों में सबसे ज्यादा काम चोर माने गए हैं इस रासी के लोग मैनत करना चाहते तो हैं लेकिन कर नहीं पाते इन लोग को घूमने फिरने का ज्यादा सोक होता है इसलिए जातर ज्यान उसी में लगा रहता है ये अपने काम को जल्दी पूरा करके अपने सपनों को पूरा करने में लग जाते हैं सफल भी होते हैं ऐसी बात नहीं है लेकिन संबाने तरीके से ये कुछ रास्यों को लेकर बाते थी इसके अलावा जीवन चे ज़ुड़ी और प्रेशानी जैसे विवा को लेकर, व्यापार को लेकर, नोकरी में तरकी को लेकर बाग्योदे को लेकर, रतन रंग अंग को लेकर ग्रेकलेशे मुक्ती, कुंडली विसलेशन किसी भी परकार की कोई भी समस्या है तो आप डिस्प्ले पर सुमामी ची के नमबर देख रहे हैं आप सीधे भी उनसे बात सीथ करके अपनी समस्याँ को समधान और जिवन से चुड़ी प्रेशानियों का हल उनसे करवा सकते हैं तो उमिद गरूँआ कि ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा वीडियो अच्छा लगाया तो वीडियो को लाइक, कमेंट, सेर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मिद भूलेगा तब तक के लिए आप सभी से विदा लेता हूं दहने बाद